स्वागत है आपका नई धारा रेडियो की एक और पॉडकास्ट श्रृंखला में। यह श्रृंखला नई धारा के संस्थापक श्री उदय राज सिंह जी के साहित्य को समर्पित है। उदयराज जी के इस जन्मशती वर्ष में हम उनकी अमूल्य साहित्यिक धरोहर आप तक लेकर आ रहे हैं इस पॉडकास्ट के माध्यम से। सुनना न भूलें नई धारा रेडियो पर। वह प्रतिभापुत्र। स्वर्गीय श्री जगजीवन राम से मेरा परिचय सन 1933 से था, जब मेरे पिता स्वर्गीय राजा राधिका रमन प्रसाद सिंह देश रत्न डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद द्वारा बिहार हरिजन सेवक संघ के सभापति मनोनीत हुए। तभी से मेरे गाँव सूर्यपुरा उनका आना जाना प्रारंभ हुआ, क्योंकि पीछे वह संघ के कोई पदाधिकारी भी बनाए गए थे। उस समय भारत धार्मिक संकीर्णता में जकड़ा हुआ था और बड़े बुज़ुर्ग सभी पिताजी से क्रुद्ध हुए कि हिंदू होकर भी राजा साहब एक चर्मकार के बेटे को एक ही चौके पर अपने साथ बिठाकर खिलाते हैं। पिताजी ने इस आलोचना आपत्ति की तनिक भी परवाह ना की और अपने निर्णय पर अटल रहे। सन सैंतीस में जब पहले पहले कांग्रेस की मिनिस्ट्री आई तो बाबू जगजीवन राम भी कांग्रेस टिकट पर बिहार विधानसभा में अपने क्षेत्र से चुनकर आए और कृष्ण वल्लभ बाबू के साथ तत्कालीन मुख्यमंत्री श्री बाबू के पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी बनाए गए। जगजीवन बाबू तब तीस वर्ष से कम ही उम्र के थे, मगर उस उम्र में भी उन्होंने अपनी प्रतिभा का बड़ा सुंदर परिचय दिया। वह बनारस हिंदू विश्वविद्यालय के स्नातक थे। फिर छियालीस सैतालीस में केंद्र में अंतरिम सरकार बनी तो वह स्वतंत्र भारत के प्रथम श्रम मंत्री बने। उस समय उनकी उम्र 40 वर्ष से भी कम ही थी, मगर देश के चोटी के नेताओं के साथ कार्यरत रहकर उन्होंने एक योग्य शासक और अनुभवी संसदविद ऐसा अपना परिचय दिया। उम्र में सबसे छोटे, अनुभव में सबसे कम, मगर शासकीय योग्यता में किसी से कम नहीं रहे। अंतर्राष्ट्रीय श्रम संस्थान आईएलओ में वह उसी समय जिनीवा गए थे। उनके साथ बिहार के श्रम मंत्री अनुग्रह बाबू भी गए थे और अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन में उन्होंने भारत का नाम बहुत उज्जवल किया था। फिर पंडित नेहरू मंत्रिमंडल तथा श्रीमती इंदिरा गांधी मंत्रिमंडल में सदा मंत्री रहे और अनेक मंत्रालयों को संभाला और हर मंत्रालय पर अपनी छाप छोड़ दी। दिल्ली का प्रशासक समाज आज भी उनकी बेजोड़ प्रतिभा का गुणगान करते नहीं अघाता। सिर्फ़ शास्त्री मंत्रिमंडल में वह शासन से अलग रहे।
आपातकालीन स्थिति के उपरांत हेमवती नंदन बहुगुणा तथा वह कांग्रेस छोड़ जनता पार्टी में आ गए। उनका संजय गांधी से तालमेल नहीं बैठ सका। जनता पार्टी से भी वे चुनाव जीतकर फिर केंद्रीय मंत्री बने। आज यह सभी महसूस करते हैं कि जयप्रकाश जी तथा कृपलानी जी ने मोरारजी देसाई की जगह जगजीवन बाबू को यदि प्रधानमंत्री बनाया होता तो शायद भारत का इतिहास आज कुछ और होता। जनता पार्टी उनके नेतृत्व में इतनी जल्दी नहीं टूटती। या तत्कालीन राष्ट्रपति जी उनको प्रधानमंत्री की शपथ मोरारजी भाई के इस्तीफे के उपरांत दिला देते तो शायद भारत जनता राज के एक और दौर से गुजरता। ऐसा लोग आज भी सोचते हैं। मगर विधि का विधान तो अपना ही होता है। फिर जगजीवन बाबू जनता पार्टी, कांग्रेस पार्टी सभी से अलग हो अपनी लीक पर चले। एकला चलो एकला चलो एकला चलो रे के महाकवि टैगोर के सिद्धांत को अपनाया और अंत में राजीव गांधी निवर्तमान प्रधानमंत्री के फिर बहुत समीप आ गए। वे कांग्रेस पार्टी के बाबूजी फिर बन गए, मगर उनकी आयु समाप्त हो रही थी। जिस समय सारा भारत उन्हें गांधी जी का सपना साकार करते हुए देश के प्रथम हरिजन राष्ट्रपति के रूप में देखने को लालायित हो रहा था, उसी समय वे देश ही नहीं, अपने शरीर से भी नाता तोड़ पिया के देश की ओर उड़ चले। यह भारत का दुर्भाग्य रहा कि जिस समय भारत सरकार को उनकी सबसे ज़्यादा आवश्यकता थी, उस समय उन्हें दरकिनार रखा गया और ज़िंदा रहकर भी वह निष्क्रिय रहे। और जब प्रधानमंत्री की निगाहें उनकी ओर गईं तो वे जा चुके थे। ऐसे प्रतिभापुत्रों का ऐसा ही अवसान होता है। इतिहास साक्षी है। जगजीवन बाबू की स्मृति में मेरी विनम्र श्रद्धांजलि। इस पॉडकास्ट को सुनने के लिए आपका धन्यवाद। हम आशा करते हैं कि हमारी ये प्रस्तुति आपको ज़रूर पसंद आई होगी। अन्य पॉडकास्ट्स, वीडियो इंटरव्यूज़ आदि के लिए नई धारा को सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर फॉलो करें। जल्द ही आपसे फिर मुलाकात होगी। धन्यवाद।